तो मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAY FANTASY में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं आज का दिन का पहला मुकाबला, जो कि SAGARMATHA T20 CUP खेला जाना है province number 1 और Nepal police club के बीच में। इंपॉर्टेंट मैचेस है, मैच को मिस नहीं करोगे। एक एक प्लेयर के बारे में मैं डिटेल से दोनों टीमों के बारे में डिस्कस करूंगा, आपको समझाने का प्रयास करूंगा कि कौन-कौन से प्लेयर को आपको अपने टीम में लेकर के चलना है और उसी हिसाब से टीम में क्रिएट करना और आप अच्छे ढंग से इस मैच को रॉक कर जाओगे, ठीक है। लेकिन पूरे वीडियो को जब तक ध्यान से देखोगे नहीं भाई, तब तक आपको कुछ समझ ही में नहीं आएगा ना कि कौन से प्लेयर को अपने टीम में लेकर के चलना है, किसको ड्रॉप करना है, किसको रखना है। तो पूरे वीडियो को आप पहले देख लो, समझ, समझ लो और उसके बाद मैं हर प्लेयर का स्टैट्स दिखाऊंगा, उससे आप grand league as well as small league की टीम खुद से बनाना जान जाओगे, ठीक है। लेकिन पहले वीडियो आपको देखना पड़ेगा। तो ये एक वीडियो हो जाएगा। दूसरा वीडियो आपको मिल जाएगा मेरे इसी चैनल पे, टी एस सी इसी लीग का, तो ये भी वीडियो थोड़ी देर में मिल जाएगा। और कौन-कौन से वीडियो अपलोडेड है चैनल पे, तो आ, आप जाकर के चेकआउट कर सकते हो। वो है विजय हज़ारे ट्रॉफी का केरला और तमिलनाडु के बीच में मुकाबला का वीडियो डाला हुआ है, कर्नाटका राजस्थान का डाला हुआ है और West Indies and Australia practice test का जो मैचेस चलने वाला है ये भी वीडियो चैनल पे अपलोडेड है, तो जाकर के ज़रूर चेकआउट करना। और तीनों के तीनों मैचेस आपके लिए जैकपॉट होने वाले हैं, यानी कि आप अच्छा खासा इसमें पैसा इन्वेस्टमेंट करके मैच को विन कर सकते हो। तो अभी के लिए तो हम लोग डिस्कस करते हैं यहाँ से province number 1 और Nepal police club के बीच में। तो चलते हैं स्टैट्स के ऊपर भाई साहब, ठीक है। तो पहले हम लोग, अ, province number 1 के जो टीम है, इनके प्लेयर में क्या क्या से इनके जो प्लेयर के परफॉर्मेंस है वो सारा कुछ हम लोग देखने वाले हैं। तो देखो ये सारे प्लेयर आपको खेलते हुए दिखेंगे इनके तरफ से, province number 1 team के तरफ से, ठीक है। अब इनके प्लेयर के स्टैट्स देखेंगे जो इनके रिसेंटली परफॉर्मेंस रहे हैं हर प्लेयर का, आ, लास्ट के 5 मैचेस 4 मैचेस में, तो वो हम लोग यहाँ पर देखने का प्रयास करेंगे और उसी हिसाब से टीम वगैरह में ट्राई करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर आप telegram channel से अगर अभी तक ज्वाइन नहीं हुए हो तो इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है telegram का, जल्दी से जाओ और telegram channel से जाकर के ज्वाइन हो जाना। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हो, कोई पैसा आपका नहीं लगने वाला है भाई। तो किस बात की देरी कर रहे हो, जाओ जल्दी से और जल्दी से जाकर के आपको ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। तो पूरे वीडियो को मैंने आपको समझाऊंगा ढंग से, तो एक एक प्लेयर के बारे में डिटेल से समझते चलना। दीपक पासवान, अगर इनके बारे में बात करें तो 13 11 19 5, मुझे अभी तक इनका रिसेंटली परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं दिखा है, तो मैं तो बोलूँगा आप इनको ग्रैंड लीग में रोटेट करो, ठीक है। स्मॉल लीग के लिए ज़्यादा हाईली रिकमेंडेशन नहीं दूंगा because मुझे कुछ खास इनका रिकॉर्ड लगा ही नहीं है दोस्तों। विवेक मेहता है, लास्ट के 3 मैचेज में दो मै-, दो मैच में तो 5 रन पे आउट हुआ और एक मैच में 50 रन पे आउट हुआ। तो देखेंगे अगर टीम में जगह बन पाएगा तो रोटेट करेंगे, वरना इनको भी आप ग्रैंड लीग में ही फोकस करना। हालांकि बंदा 50 रन का पारी एक मैच में खेल रखा है। अब यहाँ से देखो 3 प्लेयर का मुझे स्टैट्स नहीं मिला है, अंकित सुबेदी, नीरज मुखिया और समीर लड़की करकी, ठीक है। ये जो 3 प्लेयर है ना, ये तीनों का मुझे स्टैट्स नहीं मिला है। मैं भी इनका स्टैट्स ढूंढ रहा हूँ, जैसे ही मुझे मिलता है मैं telegram पे आपको बता दूंगा, या फिर आपको भी मिल जाता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, ठीक है। आ जाते हैं हम लोग इनके स्टैट्स के ऊपर। सरवन यादव, अगर इनके बारे में देखोगे तो 2 विकेट, 0 विकेट, 0 विकेट, 17 रन, 0 विकेट, मतलब कुल मिलाकर बात है कि ज़्यादातर आपको ये पॉइंट नहीं देता हुआ दिखेगा बंदा। मुझे तो कुछ खास लगा ही नहीं है।
तो मैं बोलूँगा आप इनको ग्रैंड लीग में रोटेट करो, ठीक है, और ज़्यादा हाईली रिकमेंडेशन नहीं दूंगा। पहले बॉलिंग करेगी इनकी टीम तो फिर श्रवण यादव को अपने टीम में ले जा सकते हो, ठीक है। आगे बात करते हैं तो देखो सोनू मंडल हैं, सोनू मंडल अगर इनका देखोगे तो रिसेंटली परफॉर्मेंस पाँच मैचेज इन्होंने खेल रखे हैं, जिसमें से सिर्फ इनको एक मैच में बॉलिंग मिला और उसमें इन्होंने एक विकेट निकाला, बाकी सारे मैचेज में इनको कुछ खास प्रदर्शन है ही नहीं। बाकी यहाँ से देख लो कमल खत्री वगैरह, दीपक जोशी वगैरह, यहाँ पे कुछ खास इनका प्रदर्शन मुझे नहीं दिखाया है, क्योंकि इनका बैटिंग बैट्समैन है और इनके बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे रहते थे, जिस वजह से इन लोगों को बैटिंग आज तक मिला ही नहीं। अब सिद्धांत लोहानी के बारे में बात करेंगे तो लास्ट के तीन मैचेज में इनका रिकॉर्ड देखोगे तो छियासठ रन है और एक मैच में आठ और एक मैच में जीरो रन। तो अभी तक तो मुझे इनका कुछ खास स्टैट्स दिखा ही नहीं है दोस्तों, तो मैं तो बोलूँगा कि आप इनको ज़्यादा तवज्जो मत दो कि अपने टीम में ट्राई करना है, मैं तो बोलूँगा ग्रैंड लीग में फोकस करो। फिरदौस अंसारी के बारे में बात करेंगे तो, तो सत्रह रन दो विकेट है, बत्तीस रन एक विकेट है, सत्रह रन जीरो विकेट है। तो ये बंदा को आप अपने टीम में ले जा सकते हो, यही एक ऐसा बंदा है जिसको आप अपने टीम में ट्राई करोगे तो आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से अच्छा खासा पॉइंट देता हुआ दिखने वाला है। और बाकी यहाँ से तो मुझे कोई खास प्लेयर कोई लगा ही नहीं है दोस्तों। तो यहाँ सब जो चार प्लेयर आपको रोटेट करना है वो है फिरदौस अंसारी, सिद्धांत लोहानी, ठीक है। अब आगे आते हैं तो अगर सोनू सोनू मंडल को लेना होगा तो रख सकते हो, रानू मंडल नहीं समझना, सोनू मंडल है ये, ठीक है। आप श्रवण यादव आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बन सकता है, आप इनको लेकर के जा सकते हो। और फिर ऊपर से अगर किसको ट्राई करना चाहते हो तो विवेक मेहता, ये आपके टीम में हो सकते हैं। तो दोस्तों ये तो बात हो गई province number 1 की टीम के बारे में। अब जो कि इनके जो टीम है ना NPC, इनके बारे में डिस्कस करते हैं एक मिनट। तो दोस्तों मैंने जो उस टीम के बारे में सारे प्लेयर के बारे में बताया, I hope आपको पसंद आ रहा होगा। और देखो ज़्यादा आप टेंशन मत लेना कि कौन से प्लेयर का रिकॉर्ड मिला है क्या नहीं मिला है, वो मैं आपको telegram पे जब टीम दूंगा ना तो फाइनल आपको स्मॉल लीग की टीम दे दूंगा, तो आपको कुछ करने का जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आ जाओ telegram पे, फाइनल टीम आपको मिल जाएगी स्मॉल लीग की, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। मैं सारा कुछ वहाँ पर फ्री में आपको टीम वगैरह प्रोवाइड करा दूंगा, आराम से खेलो और मिठाई खाओ। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है तो जल्दी से वीडियो को आपको लाइक कर देना है, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाना। रोज़ाना इसी तरह के वीडियो आपको मिलेंगे हमारे चैनल पर, तो भाई साहब किस बात की देरी कर रहे हो और जुड़ जाना। अब आते हैं यहाँ पे, देखो यहाँ से देखोगे ना तो NPC के टीम के प्लेयर आपको ये सारे खेलते हुए दिखेंगे, और ये सारे प्लेयर जो भी रहने वाले हैं वो इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहने वाले हैं। आगे बात करते हैं तो इनके जो प्लेयर के स्टैट्स, जो जो प्लेयर का इनके तरफ से परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा उसको हम लोग इनके प्लेयर से कम से कम इनके टीम से सात प्लेयर को तो लेकर के चलेंगे चलेंगे, because इन्हीं की टीम मैच को विन करने वाली है और इनके टीम में अच्छे खासे प्लेयर भरे पड़े हैं, तो उन्हीं सारे प्लेयर पर हम लोग फोकस करेंगे और टीम में ट्राई करके चलेंगे। शंकर राणा का अगर रिकॉर्ड देखोगे तो अच्छा खासा रिकॉर्ड है, एवरेज पिक में बोलूँगा, लेकिन परफॉर्मेंस आपको करके दे देगा, तो अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। सुनील धमाला के बारे में बात करेंगे तो मुझे तो ओके ओके इनका परफॉर्मेंस लगा है, ज़्यादा बेटर नहीं बोलूँगा तो ज़्यादा ख़राब भी नहीं बोलूँगा, ठीक है। आगे बात करते हैं भाई साहब, तो प्रेम तमांग है, अगर इनके बारे में बात करें तो इनका देखोगे ना स्टैट्स तो मैं आपको बता देता हूँ, छब्बीस रन जीरो विकेट है, पाँच रन जीरो विकेट है, एक विकेट है, बारह रन है और दस रन है। तो कुल मिलाकर बात ये होता है कि मुझे तो कुछ खास नहीं दिखा है, तो मैं बोलूँगा आप इनको ग्रैंड लीग में फोकस करो, स्मॉल लीग में ट्राई करने का ज़रूरत नहीं है। दिलीप नाथ मुझे कुछ खास नहीं लगा, हालांकि अगर विकेट कीपिंग सेक्शन से ट्राई करना चाहते हो तो आप इनके साथ जा सकते हो, जो क्या क्या आपके लिए अच्छे खासे पिक बनेंगे। वैसे इनसे और अच्छे बेटर प्लेयर आपको मिल जा सकते हैं। अब अमित श्रेष्ठा का अगर देखोगे तो चार रन, छः रन, छप्पन रन, उन्नीस रन, तो एक मैच में छप्पन रन है, बाकी सारे मैच में फ्लॉप है, तो ज़्यादा मैं हाईली रिकमेंडेशन नहीं दूंगा। अविनाश कर्ण है, आ, देखो एक तो मैं आपको बात पहले ही बता देता हूँ कि दोनों टीम वीक टीम है, और जो ये आ, क्या बोलते हैं यार, NPC की जो टीम है वो थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो इनके टीम के बॉलर पूरे अपने टीम में रख लेना, जितने भी इनके बॉलर खेलेंगे ना सारे के सारे अपने टीम में रख लेना, because सामने वाले के विकेट तो धराधर गिरने वाले हैं। और उनके टीम में भी जो चार प्लेयर उनको रखना है, तो कोशिश करेंगे कि हम लोग तीन प्लेयर उनके जो होंगे, अगर पहले बॉलिंग अगर वो टीम नहीं करती है तब तो फिर ये मैच अच्छा खासा आपके लिए जाएगा। अविनाश कर्ण आपके लिए अच्छे खासे पिक बन सकते हैं, ट्राई जरूर कर सकते हो आप। सूर्य तमांग के बारे में बात करेंगे तो मुझे तो कुछ खास नहीं लगा, हालांकि दो दो विकेट निकाल रखा है, उसके बाद तीन तीन विकेट में कुछ खास इनको तीन मैच में विकेट नहीं मिला है। आगे बात करते हैं तो सूर्य तमांग आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बन सकता है, हर मैच में आपको विकेट लेता हुआ दिख रहा है तो ट्राई कर सकते हो। अनिल खरेल हर मैच में आपको विकेट निकालता हुआ दिख रहा है दोस्तों, तो इनको भी बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना है। सबसे पहले तो आप इन्हीं को लेकर के चलना, because ये बंदा आपको विकेट टेकर बॉलर है। उसके साथ है दीपेंद्र रावत, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेगा, तो दीपेंद्र रावत, अनिल खरेल एकदम दिमाग में हटा लो भाई साहब, आपको ट्राई करके चलने हैं। आगे बात करते हैं तो मांजिल श्रेष्ठा, मंजित श्रेष्ठा मुझे कुछ खास नहीं लगा यहाँ पे पिक। राशिद का देखोगे तो सिर्फ चार मैच में से तीन विकेट है, वो भी एक ही मैच में उनको तीन विकेट मिला था, तो ओके ओके बोलूँगा। फिर योगेंद्र सिंह करकी के बारे में बात करेंगे तो ये आपके लिए ठीक ठाक पिक बनेगा, because batting bowling दोनों आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ दिखेगा, तो अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। ललित भंडारी आपके टीम में एकदम होने चाहिए भाई साहब, अगर तीन दो पाँच एक छः सात आठ सात आठ ग्यारह विकेट है यार इनका, तीन तीन छः दो आठ दस विकेट है इनका पाँच मैचेज में, तो समझ सकते हो आप किस लेवल का ये बंदा है, आपको हर मैच में परफॉर्मेंस करके देगा। अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी तो मैं इनको कैप्टन भी लेकर के जा सकता हूँ। Pawan Sarraf okay okay performance ज़्यादा बेटर नहीं बोलूँगा, लेकिन आप टीम में ट्राई कर सकते हो अगर ये प्रॉपर चार बॉलर या पाँच बॉलर के रूप में खेलता है तो ठीक है। आगे बात करते हैं तो ललित भंडारी के बारे में बात हो गया। नंदन यादव, ये भी आपको हर मैच में परफॉर्मेंस करता हुआ दिखने वाला है। तो देखो इनकी तरफ से जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो है नंदन यादव, ललित भंडारी, पवन सर्रफ को अगर ट्राई करना चाहते हो तो बिल्कुल करके जा सकते हो, ठीक है। और मैं आपको बता देता हूँ, पवन सरफ हो गए, योगेंद्र सिंह करकी हो गए, आप इनको ट्राई कर सकते हो। दीपेंद्र रावत हो गया, अनिल खरेल हो गया, आप इनको ट्राई कर लो। सूर्य तमांग अगर टीम में जगह बन पाता है तो रोटेट कर सकते हो। उसके बाद ऊपर आते हैं ना भाई, तो यहाँ से आप लेकर के जाना शंकर राणा को। तो दोस्तों ये तो बात हो गई सबसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्लेयर के बारे में। आ जाते हैं जल्दी से फटाक से ड्रीम इलेवन टीम के ऊपर, और यहाँ आकर के फटाक से एक अच्छी सी DREAM11 की टीम भी क्रिएट कर लेते हैं ताकि आपको कोई परेशानी ना हो, और एक एक प्लेयर के बारे में मैं डिटेल से जो समझा रहा हूँ उसको अपने टीम में आप जा करके ट्राई कर सकते हो। अब नीरज मुखिया मुझे तो यहाँ से नहीं ट्राई करना है, मुझे ट्राई करना है अविनाश सिंह कर्ण को। आप चाहते हो तो इनके साथ जा सकते हो, बट मैं अभी के लिए दिलीप नाथ के साथ ज़्यादा जाना प्रीफर करूँगा, because इनके अलावा मुझे और कोई चॉइसेस नहीं दिख रहा है विकेट कीपिंग सेक्शन से, ठीक है। बैटिंग सेक्शन पे आते हैं तो आप चाहते हो तो इन अंकित सुबेड़ी मुझे कुछ खास नहीं लगा। प्रेम तमांग इनका भी मुझे कुछ खास स्टैट्स नहीं लगा है। प्रेम तमांग को चाहते हो तो ट्राई करना तो कर सकते हो, ठीक है। नीचे से देखते हैं तो अमित श्रेष्ठा कुछ खास नहीं है। विवेक मेहता, हाँ इनके तरफ से ये एक प्लेयर है जो आपको परफॉर्मेंस करता हुआ दिख सकता है। एस राणा का अगर देखोगे, शंकर राणा, इनका भी अच्छा खासा रिकॉर्ड है। सुनील धमाला आ, मुझे कुछ खास नहीं लगा। समीर करकी और यहाँ पे देखोगे तो दीपक पासवान, ये सारे प्लेयर को नहीं है तो अभी के लिए आप यहाँ से ए सुबेड़ी को ट्राई कर सकते हो, ये आपके लिए अच्छे खासे पिक बनेगा। या फिर प्रेम तमांग को भी आप लेकर के जा सकते हो। तो मैं अभी के लिए अनिल सुबेड़ी के साथ ज़्यादा जाना प्रेफर कर रहा हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन पे आते हैं तो यहाँ से आप सिद्धांत लोहानी के साथ जा सकते हो, फिर योगेंद्र सिंह करकी हो जाते हैं, फिर दो संसारी हो जाते हैं। फिर यहाँ से देखोगे तो नंदन यादव को मैं लेना चाहता हूँ, ललित भंडारी भी इसी सेक्शन में है। और सब सारे ऑलराउंडर को एक ही सेक्शन में डाल दिया गया है, तो एस लोहानी को मैं ड्रॉप करूँगा, ठीक है। और यहाँ से नंदन यादव, पवन असर्रफ, और यहाँ से मैं पवन असर्रफ की जगह पर ललित भंडारी को ज़्यादा प्लेयर प्रेफर करने वाला हूँ। तो ये चार प्लेयर तो मेरे टीम में एकदम कंफर्म पिक रहने वाले हैं, जिनको मैं किसी को भी ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ। अगर ललित भंडारी नहीं खेलता है तो फिर शायद मैं इनके साथ चले जाऊँगा सिद्धांत लोहानी के साथ, लेकिन अभी तक तो मुझे मूड नहीं लगा है कि मैं इनको ट्राई करूँ। उसके जाते हैं यहाँ पे श्रवण यादव, आप इनको जरूर ट्राई करो। और जो यहाँ से आते हैं दीपेंद्र रावत, इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे आपके लिए। राशिद खान मुझे कुछ खास नहीं लगा। सोनू मंडल ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। उसके बाद देखोगे दीपक जोशी, सूर्य तमांग आपके लिए अच्छा खासा पिक बनने वाला है, बिल्कुल ध्यान में रख के चलना। मैं यहाँ से जा रहा हूँ अनिल खरेल के साथ, ठीक है, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनने वाला है। तो इस हिसाब से अभी के लिए ये टीम हो गई है दोस्तों। जैसा कि मैंने आपको स्टार्ट समझाया है, आपको समझ में भी आ गया होगा। और बात रही कैप्टन वाइस कैप्टन का, तो वो मैं आपको telegram पे डिस्कस करके बताऊंगा। तो ये अभी के लिए तो मैंने आपको बता दिया है। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें दोस्तों, जय हिंद। और लाइक करना मत जाना भाई।